गली-गली में शौर है। आमने जो बोर्ड लगाया हुआ है कि गर कोड़ के घर का रेनोवेशन पैंटालिस करोड का करोल बाग के भी नई दिल्ली लोगसबा के भाई वेन तो आप मुझे बताइए आप सब के भी घर हैं अच्छे खासे लोग हैं आप तो जीके रहते हैं, काम भी आपका बढ़िया है, 45 करोड खर्च होता है रेनोवेशन पे, नाया घर बन जाता है, साड़े चार 5 करोड में 500 गज की कोटी बन जाती है, ये सब काम करते हैं, इसलिए इनसे पूछा मैंने, कि मेरे हिसाब किताब थोड़ा कमजोर होगा, पै जब दिल्ली की जनता खाने के लिए, ओक्सिजन के लिए, बिमारी से जूचते हुए तराही मान थी, दिल्ली में घर से नहीं निकल सकते थे आप, तो रेते की, सिमेंट की गाड़िया कैसे आ रहे थी, काम कैसे चल रहा था, कंस्ट्रक्शन बैंग थी, नियम कानून के अन मानते हो, तो किस व्यक्ति को नेता मानते हो, जो नियम कानून का पालन करता है, कल को कोई व्यक्ति ब्रश्ट हो जाए, उसको आप अपना नेता मानोगे क्या, जो नियम को तोड़ता हो, आप उसको नेता मानोगे क्या, जो आदमी जूट बोलता, उसको नेता मानोगे क्या अब आप अंदाजा लगाईए कि इस व्यक्ति ने ऐसे समय पर जब निर्माण बैन था ये सब पैसे खर्च कैसे हो गए जब दिल्ली की गरीब जनता को धक्के मार कर दिल्ली से बाहर फेका जा रहा था कहा जा रहा था वापस अपने अपने इलाकों में जाओ उन्ही मजदूरों को जो मजदूर कंस्ट्रक्शन साइट पे निर्माण का काम करते हैं उन्हीं को बाहर निकाला जा रहा था तो एक विशे है moral wrong का ये वो व्यक्ति है जो कहता था मैं गाड़ी नहीं लूँगा बंगला नहीं लूँगा तो जो अपनी वाइदा पिरोशी इसने किये एक वो विशे है गाड़ी बंगला सब कुछ लिया लेकिन इस सब के बीच में अपने लिए सेवन स्टार फसिलिटी का निर्माण किया फाइव स्टार भी नहीं सेवन स्टार फसिलिटी का निर्माण किया दूसरा wrong जो बड़ा wrong क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि इस बात का जवाब आना चाहिए जब गुमरहा करने के लिए इसके जो गुरगे हैं वो अपना मुकाबला प्रदान मंतरी से करता है बाईया 120-130 करोड का नेता डेड़ पॉने दो करोड का नेता दोनों में अंतर होता है या नहीं होता है ना दिल्ली की जनसंख्या तो जो है वो है लेकिन जो डाई लाग के आसपास एक संसधिय क्षेत्र में वोटर है आप अंदाजा लगा लो कि दिल्ली के वोटर कितने है पॉने दो करोड मान लो डाई करोड दो करोड दो करोड लोग तो दो डाई करोड एक शेहर का नेता देश के प्रदान मंतरी से अपना मुकाबला कर रहा है ये भी समझ लो दूसरा जब ये अन्ये लोगों की बात करत होता है तो यह भूल जाता है कि कोई भी सरकारी काम नियम कानून के हिसाब से होता है सड़क बनेगी दस लाख रुपया खर्च होगा पचास लाख रुपया खर्च होगा टेंडर होता है या नहीं यह बाई साब ने अपना 45 करोड मेरा आपका खर्च दिया बिना टेंडर क सोच रहे हो बिना टेंडर के कोई टेंडर नहीं किया है समझाई बात घपला गोटाला समझो इसका घपला गोटाला है कि 45 करोड रुपया 45 करोड रुपय का एक पूरा टेंडर जाता मार्केट में फ्लोट होता lowest bidder को टेंडर की मिलती मान लो 45 करोड के टेंडर में अभी रविंदय जी ने और शार्दा जी ने मुझे बताया कि ये तो 45-45 करोड में बन जाता मकान तो मैं कह रही हूँ मान लो कोई और चुस्त होता इन में से ही कोई होता तो कहता हम 10 करोड में बना देंगे 5 करोड का फिर फ़ाइदा ले जाते हैं नहीं? 45 करोड में तो फिर बच जाता आप समझो कि इसने क्या किया है इसने 45 करोड के टेंडर को 10 करोड से कम 9,9 करोड 8 करोड 1 करोड ऐसे करके पांच साथ बारी में निकाला ताकि सेक्टरी पी डबल्यूडी जिसके सिगनेचर होने थे वो ना हो क्योंकि सेक्टरी तक जाता तो बात उपर जाती तो सेक्टरी तक ना जाये नीचे-नीचे काम हो जाये तो इन्हों ने वो 10 करोड के जो नीचे की संख्या में 4-5 बार में पैसे बाहर किये दूसरा क्या किया ये जिस इलाके की बात है ये लट्टियंस डेली जैसा इलाका है यहाँ पर इट भी नहीं लगा सकते आप इट भी परमिशन के बिना नहीं लगती यहाँ पर तो मास्टर प्लान 2021 के मताबिक यहाँ पर आप कुछ निर्मान का कारे नहीं चाहिए थी उनके नियम है उनके कानून है इन्होंने DOAC की पर्मिशन नहीं ली तो इन्होंने नियम कानून का उलंगन किया पेड काटने में ठीर टेंडर वाला धंदा किया जैसे 45 करोड के टेंडर को चार-पाज जगा में विभाजित किया ऐसे ही पेड की जो पर्मिशन होती है अगर दस पेड से उपर की पर्मिशन है वह उपर वाले अधिकारी के पास जाती है तो इन्होंने क्या 420 की नो की पर्मिशन ली दो की पर्मिशन ली छे-छे की पर्मिशन ली पाच की पर्मिशन ताकि उपर के अधिकारी के पास कागजी ना जाए किसी को कानो कान खबर ही ना हो कि क्या दुन्दा चल रहा है और जहां भी पेड़ कटता है उसके एवेज में आपको अंडर्टेकिंग लिदेनी होती है एक पेड़ के बदले पाथ पेड़ लगाने होते हैं इनों ने इनके उपर जो लाइबिलिटी थी दो साट पेड़ लगाने की हुई 260 पेड़ लगाने की यहीं बगल में जगा है मेटकफ हाउस, पता है ना सबको डियाइदी ओ वाला तो डियाइदी ओ वाली जगा पे इनको 260 पेड लगाने थे, इनोंने 186 पेड लगाए 166 वाली पिट खाली है, वहां एक भी पेड नहीं है, जो पेड ट्रांस्लोकेट होने थे, जो बड़े बड़े पेड हैं, बर्गत के बड़े पुराने पेड हैं, 300-400 साल पुराने पेड हैं, उन पेडों में सिरफ एक पे कि खोज खबर नहीं है यानि साड़े पेड जो ट्रांस लोकेट होने थे उनको भी मारा गया यह दिल्ली का मुख्य मंतरी जो जो नियम कानून को नियम कानून को ताक पे रखता है यह भी नियम है फाइनाइस डिपार्टमेंट का बीस लाग से उपर फरनिशिंग के उपर औ दोटी है इनों ने वह भी नहीं गोशित किया उसकी yaration में काम किया वहां भी धंदव पलेड रहे सी टानंदा सीता नंदा के उपपर 2022 में income tax की rate पड़ी है तो ब्रश्टाचार वाले लोग ब्रश्टाचारियों के साथ ही मिल जुलकर काम कर रहे हैं ये इनकी कानून की violation है तो ये अपने आपको प्रधान मंत्री जी या अन्य मंत्रियों से मिलाना और compare करना बंद कर दे क्योंकि घोटाला यही है कि बाकी लोगों ने बिना tender के contractor को फाइदा देने के लिए 5.5 करोड वाले tender की extension नहीं की ये धंदा है ये बेहिमानी है ये scam है और इस scam ये scam का जो इन्होंने काम किया है ये दिल्ली की जनता को देश की जनता को समझाना जरूरी है और आज हम सब यहाँ पर बैठे हैं यही जानकारी प्राप्त करने के लिए या तो भाई घर का दर्वाजा खोलो ताकि हम भी देखे कैसे परदे कैसे गमोड लगे वे या दूसरा दर्वाजा खुले दियम कानून का दर्वाजा खुले ताकि कानूनी कारवाई इसके खिलाफ हो सके और यह व्यक्ति के उपर कानूनी कारवाई हो और सब को दुनिया को पता चले कि जो इस तरीके की चोरी और सीना जोरी करते हैं उस अव्यवस्था के खिलाब भी नियम कानून है और मैं जो यह बार-बार कुछ भी जालने के बाद बोलना चालू करते हैं अरे अज है cbi ed यह वह पामारे पिछे लगा दी यह कर दिया वह कर दिया तो बही ऐसा करतें पुलीस हटा देते ऐए देश तो बहुत अच्छे से चलेगा खुला दे देते ना इनको रिवालों को घर वाले कोई काम मत करो यह तो केजरी वाल की पार्टी में शामिल हो यह घर वैठ दो क्योंकि देश के नियम कानून की तो कोई यह dwrock बोल देश के बाहर पैसा लेह जा रहिंत्य चरी चली च्कारी कर रहे जाने दो देश की चंत Small लेजने में फाहिए तो आपने देश को अपना बनार रखना या पाकिस्तान की कगार पह Double लाके खड़ा करना है यह सब व्यवस्थाएं इसी देश के नियम कानून का कानून व्यवस्था जो है वह संविधान के तहद बनी हुई व्यवस्थाएं और जिनको देश के कानून की पहचान नहीं है पता नहीं है तो मैं उनको थोड़ा सा घ्यान बढ़ देती हूं लेकिन जो खुद असंविधानी काम करते हैं गहर कानूनी काम करते हैं वो संविधान की व्याख्या ना दे तो बेटर है और इस सब का मुकाबला करने के लिए हम सब यहाँ पर बैठे हैं और देश दुनिया को बताने के लिए कि किस किस तरीके से इन्होंने स्कैम किया है इनके खिल पर बुरे और संब्धानिक लोगों ग्यार कानुनी काम के अलावा कोई काम नहीं जानते और हरे एक नेता इनका किसी ना किसी तरीके से इन सब चीजों में उल्जा हुआ है बचाने में या करने में गली गली में शोर है गली गली में शोर है गली गली में शोर है जेहिन जे बारत बारत मता की